कि देखो भई एलजेब्र हम पड़ रहे हैं और एलजेब्र में भी जो अना आज जो टाइप पड़ेंगे वह वेरी वेरी इंपोर्टेंट है भई देखो टाइप अपने क्या है आपको पेपर में जो अना ऐसे कुछल दिया मिलेगा इससा स्केयर माइनस में बारा 15 स्केयर माइनस में बारा एकस ओं गई फिट्टीवन है इसकी वेल्व आपने बतानी है यह वेरी वेरी इंपूर्टेंट आइप अभई देखने में आपको असान लगागी और जैसे मैं को अगर आपके लिए बहुत मुश्किल हो जेगा देखो एक कुछिन में कवा कि एक का उदफ गिवन है और एक्स इक्वोल टू ही लेओन है औ पर जब तुम इसको सोल करोगे ना तो कम से कम 10-15 मिंट लगजेंगे ऐसे तो क्योंकि जब तुम यहां लिखोगे जहां एक से 11 तो 11 के पावर 4 करने पड़ेगे सोल यह 11 के 3 फिर इसको टेवेल तो मर्डिबलाई यानि आपका बहुत टाइम बरबाद होजेगा यानि आप डारेक्ट अगर एकस के जगए 11 लिक करने इसको सोल करने बैठोगे तो 15-20 मिंट आपके लगजेंगे तो आपको वैसे सोल बिलकुल भी निकरना वे तो कैसे करोगे देखो दो तरीके वही पहले हम आपको बताओं बेसिक और फिर बताओं उसका सोटकट में देखो बेसिक है जब भी इस टाइब को कुछन होना कि वह उसे एकस इकोड यह है और जिसकी वैलो आपने बताने हो एकस में लिखा हुआ है तो आप क्या करोगे वही उसमें जो एकस की पावर फॉर एकस की फ्यूब एकस सुकेर यह जो कोफिषियंट है ना यह जो कोफिषियंट है जो वेल्व वना उसमें भरेक कर लो उसमें क्या कर लोगे बरेक आप कर लोगे जो भी आपके एकश की वेल्व है उसमें आप बरेक कर लो जैसे देखो आपने वेल्व किसकी बताने है एकस की पावर फोर माइनस बारा एकस की पावर थरी पलस बारा एकस स्केर माइनस में बारा एकस पलस में फिफ्टी वन आपने करना गया वही जो क्यूब का कोफिशेंट है जो स्केर का कोफिशेंट है और जो वन पावर का कोफिशेंट हना जो भी ए इसमें पर यह कर लो का केसे करोगे जो एकस की 4 हैना उसको तो यह और अग्ली कर ने दो है यह –12x की YUB है और ł-1x3 की explosive में लिखते कूँँ म। जो भी at qqV वह न rectangular करना है यह 12x 3 है इसको मैं निकाल लिख दिया ग्यारा एकस के 3 और EKS के 3 अलख दिए बात होगी 11 एक बारा मैनस के बारा हैं तो मैनस के 11 मैनस का ही 1 लोगी उसके बाद पलस 12 X स्केर इसको लिखोगे 11 X स्केर 20 X स्केर आइधिया जोभी X के वेले हो उसमें अप्रन हब रिक तो 12 X स्केर हैना क्या एक्सक्राइघ्ल और एक स्केरिया माइनस के बारा एक सstep करों और पलस में फिप्ती वन एक तरीका है अगर आपको यह समझा वह तरीक समझावाद हुआ आप देखो भी, x की value 11 है, यहाँ पर भी 11 है ना, वहाँ पर x आप लिख सको, अरे x equal to 11 है, यहाँ पर भी 11 लिखो हो, वहाँ पर आप क्या लिख पाओगे, x लिखो भी तो भी, तो यहाँ का बने x की 4 है, इसमें जहाँ पर भी 11 है, वहाँ लिखो x, तो x into x की power 3, तो x की 4 हो गया हूँ, इसमें जहाँ पर भी 11 है, वहाँ लिखो x, अब x into x square, तो x की power 3 हो गया, पलस में कूण x square, माइनस, जहाँ पर भी 11 है, वहाँ लिखो x, तो x into x, x square, माइनस में कूण x, पलस में कूण 51, अब जो कटा काढ़ दो, x की 4, x की 4, cancel, माइनस से पलस, पलस से माइनस, अब लाश्ट में कूण बचे आपका, लाश्ट में बच गया होई, माइनस x, पलस में 51, अब वो जो वेल्लू होँ, ना, x की वेल्लू 11, यहाँ लिखनी की बजाए, यहाँ लिखनी असान है, अब इसमें जहाँ एक्स, वहाँ क्या लिख अब लिखनी की बचे आपका बनेगा, माइनस 11, पलस 51, अब लिखनी की बचानी है, तो आप डारेक्ट जाँ, एक समाँ 11 नहीं लिखोगी, सोल तो उस तरीकत होजेगा, पर आपका बहुत टाइम बरबाद होजेगा, तो आप कैसे करोगे, इसमें जहाँ पर भी एक्टेवेल हैना, जहाँ पर भी एक्टेवेल, अनि क्यूब का कोफिशेंट, स्केर का कोफिशेंट, और x का जो कोफिशेंट है, जो भी आपके x के उसमें बरेक आपने करना है, यह कर दिया बरेक, उसके बाद उसमें जहाँ पर भी 11 होँआ क्या लिखोगे, x, जहाँ भी 11 होँआ लिखोगे x, सारे कट गये वहीं, लास्ट में कौन बचया, माइनस x पलस में 51, अब जो x उसके जो भी वेल हो, लिख दो यहाँ पर, तो उ सोट कट गया है मेरा, देखो सोट कट वह यहीं से आज रहा, समझ में आपको, माले x equal to यह देखन है, और आप से वह किसी की वेलू पुछ सेना, तो आपने करना गया होई, जो कॉंस्टेंट रम होना, जिसके साथ x नहीं है, जो कॉंस्टेंट रम है, उसमें से x की वेलू म कर दो, यह इसका सोटकट है, पर यह जो सोटकट है न, वो हर बार आपका सक्सेस्फुल नहीं होगा, यह सक्सेस्फुल तबी है, जो x की वेलू आना, उससे नेक्स्ट होने चाहिए, एक्ष के जो कॉपिशेंट उससे क्या हो, नेक्स्ट हो, और यहापर इन्यावन है, यह की वैलू बताओ तो आपने सोच ना ही ने जो भी पॉंस्टेंट है ना उसमें से एकस की वैलू माइनस कर दो ओई कोन होगा मेरा अंसुगा पर ध्यान रहे ये शोटकट कभी होगा जब जो एकस की वैलू अनुषे नेक्स्ट उने चाहिए उसे क्या होना चाहिए नेक्स्ट ओने चाहिए एक तुम दिखो भई लिखो कुस्सन अभी आपका इफ x equal to 12 और आपने वेल्लो बताणियां भई find x के पावर 4 minus 13x square plus 13x square minus में 13x और plus में कुण भई 60 लिखावा है इसके वेल्लो बताओ x equal to 12 है और इसके वेल्लो आपने find out करने है तो क्या ट्रिक मेंने बता दिया आपने सोचना ही नहीं जो भी आपका constant है ना जो भी कुण हाँ यह आपको ध्यान रहे कि जो x के वेल्लो आना यह square square ने बलके आपका 3 power होई 3 power का coefficient और square का coefficient और 1 power का coefficient इससे आपका next होना चाहिए इससे क्या हो next number होना चाहिए तो ही आपका यह shortcut कामिया हुए कि जो भी constant है जो भी constant है उसमें से x के वेल्लो माइनस कर दो वो ही आपका कौन होगा आनसूर कौन बनेगा साथ माइनस में बारा यानि कौन मनें दस में से दो गए आठ और पांस में से एक गया तो अटालिस में है तो यह बिल्कुल असान है वई अगर आप बिल्कुल बेसिक से करोगे तो आपके लिए 15-20 मिट लगेंगे पर जो बेसिक तरिका मैंने बताया है इसको टेवेल में बरेक करोगे फिर जहां पर भी टेवेल है वहां पर एक्स लिखोगे तो लाश्ट में कौन बज़ेगा लाश्ट में आपका कट पिटकन है माइनस एक्स पलस में यह साथ बचाएगा उसके बाद जो एक्स की वेलुए लिखोगे बारा तो साथ माइनस में बारा अड़ताड़े समस्वर हो जिर पर यह सोटकट में आपको फिर बोल दो तभी कामियाब है जो एक्स की वेलुए वना इन तीन के कोफिशेंट वो होने चाहिए माले इसी कुश्ण में इसे बोल दे माले यहाप सरटीन है ना माले शिरफ यहाँ यहाँ चेंज करेगा अगर वो करेगा तो माले यहाँ पर लिख दे वही माइनस का फूरेटिन एक्स है माले आपर क्या लिख दे हो माइनस का फूरेटिन एक्स लिख दे तो अब आपका जो सोटकट हो वो सक्सस नहीं है कि अगर आप अब भी यह निकर सकते हैं कि constant में शीर कर दिया minus तो वह यह अनसुर होगा नहीं अब थोड़ा साथ basic समझो basic मेंने क्या बदाया है cube, square और जो x का coefficient है न वो x के value में break करना है अब यह minus का पॉरेटीन x है तो करना 12 वे break तो इसको आप लिखोगे minus के 12x और minus के कूण 2x लिखोगे plus में कूण है होई, 60 तो है आपका फिर जहाँ पर भी 12 होगा आप क्या लिख दोगे x जहाँ पर 12 होगे x तो minus का x स्कूर होजेगा x into x minus का 2x plus में कूण 60 अब यह x स्कूर तो जो पहले वाड़ x स्कूर उसको काड़ देगा और राष्ट में अपके बार यह बचेगा अपके बार नसूर कोन होगा वही जो x की वेलू अना उसको 2 से करके multiply तो 60 में तो माइनस करना पड़ेगा अपके बार नसूर कोन होगा 60 और x की वेलू को 2 से करके 12 उन 24 तो माइनस करना आने 60 माइनस में 24 वह आपके बनेगा देखो जो shortcut वो तभी तक valid है जब 3 पावर के coefficient है इससे next हो अगर इससे next है तो सूच नहीं नहीं कोन स्टेंट में से x करना माइनस पर अगर वह यहांपा कई बार वह चेंज करते हैं में x ना दिया पाव कोई और नमर दिया वह थोड़ा सापको दिमा की उजगरना वही जब देश हमने पड़ लिया कि यह जो तिन्नों चीज़ा न हमने x की वेल में ब्रेक करने यह तो आ माइनस के 12x माइनस में 2x फिर जहां पर 12 मा लिखो एकस तो x x square यह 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 पहले वाड़ा दा कट जेगा अनि लास्ट में यह बचाएगा और इसके वेल जहां एकस अलिक दा बारा तो सायठ माइनस 24 वह नसूर हो गया एक तुम लिखो भई थोड़ा सा आपने दिम कि जिसमें करना पड़ेगा जैसे एक कुछन में दिखा हुआ है इफ एकस इकोल टू थेरा और यह लिख दिया है इसने फाइंड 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 एकस के 4 माइनस 14 एकस के 3 पलस 14 एकस स्केल फिर माइनस में 14 एकस पलस साइट बताव किस के ब्राबर होगा तो आपने सोच नाहीं नहीं एकस की वेल्ट साथ्न है और क्यों बूब स्केर और वन पावर के जो कफिशेंट है वह एकस की वेल्ट अपके निक्स्ट ही है औरहिकत उप को सोच नहीं नहीं जो भी x-ql वो कर दो – वह इंद दस में से 3 गाया 7 और 5 में से 1 गया 4 तो 47 हो गया पर उसल में जो आना यहां आप माइनस का 14x को नहीं माइनस का 15x निखा हुआ माइनस का 15 तो अब आपका सूट कट नहीं चलेगा अब थोड़ा सबको बेसिक पर ज्यान देना है जब अपने पता आवे यहां तक कतो सारा कटना है यहां तक कतो सारा आपका कटना है आप सिद्धा यहां जाओ अब आपने इसको 13 में ब्रेक करना है अब 15 ने 13 में ब्रेक करना तो क्या दिखोगे माइनस का 13 x और माइनस का 2 x ही दिखोगे तब तो माइनस का 15 x बनेगा पलस में कून 6 अब जहां पर भी 13 वाँ आपका तो x आ देगा जहां पर 13 वाँ x x इंटू x x स्क्वीर माइनस का 2 x पलस में 6 यह जो माइनस का x स्क्वीर में पहले से कटाएगा और वाश्ट में आपका यह बचाएगा और आप इस में जहां एक समाली तो 13 तो तेरा दोनी 26 आनि 6 माइनस में 26 6 माइनस में 26 वो आपका क्या बनेगा अनसोर बनेगा और 10 में से 6 गया 4 और 5 में से 2 गया आवे आनि 34 बनेगा आपका तो थोड़ा सब को समझने के कोशिश करने वे चीज एक तुम लिखो भी दो भई लिखने एक कुशन इसमें लिखा हुआ भई इस x इकुवल टू 18 x इकुवल टू 18 और आपने फाइंड करनी है क्या फाइंड करनी है हुई x की पावर 4 माइनस 19 x की 3 पलस 19 x स्केर माइनस के 17 x पलस के 28 समझने यह वेल्व आपको फाइंड आउट करनी है तो उसी 10 ओट के टकका नहीं चलेगा क्यों क्योंकि जो x की वेल्व आनना ये कोफिसेंट सारे के सारे उससे अगले को नहीं यह तो अगले वड़े हैं पर यहां तो 79 अगर यहां भी 19 होता तो आपका शोटकट यहां सक्सेस्फूल नहीं इस कोंस्टेंट में से यह करतो माइनस वह अनसोर होगा पर अब नहीं चलेगा अब तो थोड़ा सापको बेसिक को ध्यान देना पड़ेगा तो क्या बता दिया वहीं जो माइनस के 18 एक्स और पलस एक्स लिखना पड़ेगा अरे 17 को 18 मा करना ब्रेक तो माइनस के 18 और पलस का एक लिखोगे तब तो माइनस का 17 बनेगा वह साथ में एक्स साथ में एक्स लिख दिया हैं पलस में कोण 42 अब जहां भी 18 वाँ तो x लिखोगे जहां 18 वाँ x तो माइनस का x स्केर पलस x पलस का कोण 42 माइनस का वे यह माइनस का x स्केर पहले वड़े से कटाएगा याण यपकी बार माइनस नी अपके बार कोंस्टेंट में x की वेलों पलस होगी अण अपके बार नसोर कोण होगा 42 पलस 18 42 पलस 18 याण कोण बनेगा वे अपके बार नसोर होगा 10 4 5 1 6 बनेगा तो थोड़ा सकर वाँब माँगे कुछिन देवता आपको ध्यान रखनी यह चीज़वे लास्ट लिखो देखो भी x इकोल टू कोन है मेरा वे 22 अवे x इकोल टू कोन है मेरा 22 और आपने वेलो बतानी है वे x की पावर 5 माइनस 23 x की पावर 4 पलस 23 x की पावर 3 माइनस 23 x स्केर थोड़ा सोफेट लिख दो भी तो आप अपना दिखे कर कुसर अब है if x इकोल टू 22 x इकोल टू कोन है मेरा 22 है और आपने वेलो बतानी है x की 5 माइनस 23 x की जार पलस 23 x की पावर 3 माइनस 23 x स्केर आपने बतानी है आपके बार देखो द्यानता आप कोफी सेंट तो आपके नेक्स्ट ही है के बार जो स्तेडिंग हों पांच पावर्त हैं प्रका जान रखना है के बार यहां साइन क्ल नेकर के पॉलस का जो आने बागव क्यों कि ग्रित्य दिना उसमें यहां पर साइन माइनस का था तो थोड़ा सब आपको बेसिक ज्यान देना वहीं बेसिक अमनिकापड लिया यहां के तो आप सोचों मत यह तो कटनी असारे शिद्ध आप कोफिशेंट करो जाओ यानी जो एकस के वेलु आना उसमें बरेक करो इसको करना अब ते organize को 22 में करें Sak na तो क्या लिक़ोगे 22 पना सब्सक्राद यानि 22 एक्स पलस एटी एट पक्की बात हो चाहिए तुम भी शिक से कर लेना यह स्क्वेरी की ट्रम हमेशा प्टेगी पहले वारत यानि अपकी बार एटी एट में जो एक्स की वेल वह जोडनी है यानि एटी एट पलस में टोंटी टू तो वन सोर को नाट दो दस आट दो दस रहे हैं बाकी सब खटेंगे शिद्च एक्स के कॉफिशेंट पाजाओ उस कॉफिशेंट को जो एक्स की वेल वह उसमें ब्रेक करो जैसे तेश को 22 में तो तो तेश को क्या लिखोगे 22 जमारे एक लिखोगे अब साथ में एक्स साथ में एक्स लिख दिया जो भी को पूरा सोल कर लिए और कि वाल लाष्ट में क्या बचागा एक्टी एक पॉलस एक्स उसके बाद जो भी एक्स के वेल हो लिख दिया हमने सोल करें आन्सोर आगे तो यह टाइप आपने पूरी करने अब ही तो चल करेंगे नेक्स्ट टाइप आपकी